रैंक वन पेंशन का ऐलान करेगी। पूर्व सैनिकों के सभी संगठनों ने सरकार के इस फॉर्मूले का स्वागत किया है। हालाँकि जानकारी ये भी मिल रही है कि ज्यादातर संगठन ऐसे हैं जिन्होंने इसका स्वागत किया है। सरकार ने बेस ईयर 2013 रखने का ऐलान किया है। साथ ही पहली बार तीन साल में पेंशन का रिवीजन होगा। इसके बाद पांच पांच साल में इसका रिवीजन किया जाएगा। तो दोपहर बाद सरकार कभी भी इसका ऐलान कर सकती है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए। आपको बताते हैं वन रैंक वन पेंशन में आखिर खासियतें क्या क्या हैं। आइए आपको ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं। OROP का आज ऐलान कर सकती है सरकार, दोपहर के बाद कभी भी वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ऐलान कर सकती है। इस ड्राफ्ट में सात अहम बिंदु रखे गए हैं, उनमें से जो अहम बिंदु है वो आपको बताते हैं। OROP लागू करने के लिए 2013 बेस ईयर रखा गया है। 1 जुलाई 2014 से वन रैंक वन पेंशन लागू कर दिया जाए।
तो यहाँ आप देख सकते हैं इस वक्त की सबसे बड़ी खबर वन रैंक वन पेंशन के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं दिनांक 12 दिसंबर 2022 की सबसे बड़ी और लेटेस्ट खबर के बीच में आ गए हैं। तमाम भूतपूर्व सैनिक और पेंशन धारक जिन्हें वन रैंक वन पेंशन का काफी लंबे समय से इंतजार था, यहाँ पे अब हम आ चुके हैं। देख सकते हैं यहाँ पे सबसे बड़ा अपडेट, पहले सबसे पहले बता दें कि आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे सबसे पहले पेंशन भोगी व भूतपूर्व सैनिकों को खबर दी जाती है। OROP के लिए यहाँ पे काफ़ी हमारे पेंशन भोगी ने हमसे बार बार मैसेज और कॉल और मेल के माध्यम से बताया कि सर कुछ नया नोटिफिकेशन निकल के आया उसके बारे में बता दें। तो बता दें कि आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे जेसीओ और यहाँ पे आपको जाना है सर्कुलर में, और सर्कुलर के बाद में जाके वन रैंक वन पेंशन का यहाँ पे जाइएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सब हरी बत्ती जल रही है जिसमें न्यू लिख के आ रहा है। OROP का सबसे बड़ा अपडेट आप देख पा रहे होंगे इस वक्त की सबसे बड़ी खबर। चैनल को नीचे सब्सक्राइब करना ना भूलें, बगल में बेल आइकन भी दबा लें। ये सर्कुलर नंबर 609 में न्यू जो दिख रहा है आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे ये न्यूज़ का विवरण करेंगे और काफ़ी लोग ने बोला कि सर इसके बारे में बताएं, तो इसके बारे में बताएंगे आपको। चलिए इसको डाउनलोड कर लेते हैं और हम इसको सर्कुलर नंबर कब का है, कब जारी किया, किस संदर्भ में जारी किया गया था, ये पेंशन भोगी हित में है कि नहीं है, सब कुछ आपको बताएंगे। चलिए बने रहिए चैनल पे, वीडियो को लाइक करना ना भूले, चैनल को शेयर करना ना भूले और ऐसे ही वीडियो को शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और हमेशा आनंद लेते रहिए। तो आप देख पा रहे होंगे कि अभी हम principal control of defence account में है। जो आपका डिमांड था कि सर ये कुछ न्यू लिख के आ रहा है, इसमें क्या क्या है, तो देख सकते हैं यहाँ पे लिखा आ रहा है कि छब्बीस दस दो हज़ार अट्ठारह का ये पेपर है, जहाँ पे इलाहाबाद पीसीडी इलाहाबाद के द्वारा जारी किया गया है और इसमें काफ़ी कुछ बताया गया है। सब्जेक्ट जो आप देखेंगे तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है जिसमें वन रैंक वन पेंशन पे डिफेंस फोर्स जो पर्सनली है उसके बारे में लिखा हुआ है, सर्कुलर जारी किया गया है। यहाँ पे आगे बढ़ने पे आपको यहाँ पे एक और चीज़ दिख जाएगा कि यहाँ पे रैंक और ऑनरी नाइक सूबेदार ग्रुप एक्स और तेरह ईयर और यहाँ पे फोर और रीड के बारे में यहाँ पे दिया है कि the pension Rate honorary Naik Subedar with qualifying service of thirteen year. देखिए यहाँ पर सब कुछ मैं बता दूं कि कैबिनेट अप्रूवल जो है वो अवेटेड है, बाकी ऑल वर्क डन है, ऐसा हमारे मेजर जनरल सतवीर साहब जो इंडियन एक्स सर्विस मूवमेंट के चेयरमैन है उनके माध्यम से पता चला है। आप भी उनका ऑफिशियल ट्वीट देख सकते हैं और ट्वीट के माध्यम से उन्होंने बताया है कि हमारा जो बस कैबिनेट अप्रूवल बाकी है, तो ये बात एक अच्छी है और पेंशन भोगियों के हित की है कि बस अभी उनका कैबिनेट अप्रूवल ही बाकी है। बाकी और भी कोई अपडेट निकल के आती है तो हम ज़रूर आपको बताएंगे। ये सर्कुलर जो था इसमें कंफ्यूजन ना करें, ये सर्कुलर जैसे कि है पुराना है लेकिन अभी यहाँ पे न्यू दिख रहा है, ये काफ़ी पेंशन भोगी कंफ्यूज भी हो गए थे। वैसे मैं बता दूं कि OROP का जो अभी वर्तमान स्थिति है उसमें हम और आपको लगती है कि सरकार टरका सकती है इस बार भी और एक्सटेंशन ले सकती है, क्योंकि इसके पीछे एक रीज़न है कि कोई भी ऑफिशियल, जी हाँ, कोई भी ऑफिशियल न्यूज़ नहीं आई वन रैंक वन पेंशन पे। तो ये एक अच्छी खबर नहीं है हमारे पेंशन भोगियों के बीच, क्योंकि कोई ना कोई खबर जरूर आना चाहिए था जिससे हमारे पूर्व सैनिक अथवा पेंशन धारकों को एक एहसास, एक उम्मीद रहता जो कि टूट रहा है धीरे धीरे, और ये ऐसा नहीं होना चाहिए। पेंशन भोगियों के खाते में जरूर उनका एरियर आना चाहिए। इसके साथ मैं शब्दों को विराम देता हूँ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।